Kaun Si Train Me Kitni Waiting Confirm Hoti Hai, एजेंट लोग कैसे वेटिंग टिकट को कंफर्म करा देते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि Kaun Si Train Me Kitni Waiting Confirm हो जाती है या फिर एजेंट लोग का सीक्रेट क्या है, वो कहां से वेटिंग प्रिडिक्शन देखते हैं जो उनकी टिकट कंफर्म हो जाती है और आप लोग बनाते हैं तो कंफर्म नहीं होती है। तो इसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर में चले जाना है और एक ऐप मिलेगा कंफर्म टिकट, उस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे मोबाइल नंबर देके आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब वहाँ पे आपको क्या करना है, जहाँ से जहाँ जाना है वहाँ के लिए आपका स्टेशन कोड या फिर स्टेशन नाम लिखना है। जैसे मुझे अजमेर से दिल्ली चेक करना है तो मैं यहाँ पे दिल्ली का कोड डाल देता हूँ, उसके बाद सर्च करता हूँ। तो मैंने दिल्ली का कोड डाल दिया। अब जो भी डेट है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैंने 31 तारीख मंडे सेलेक्ट किया है। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपकी जितनी भी ट्रेनें होगी उस रूट में सारा कुछ बता देगा कि ये ये ट्रेन है, इतने बजे ये ट्रेन है। अब आप जो चेक करेंगे कि कितनी वेटिंग कहाँ से कंफर्म होती है, तो उसके लिए सिंपली आपको जो भी क्लास में सफ़र करना है, जैसे किसी को स्लीपर में सफ़र करना है, किसी को एसी में सफ़र करना है, तो आपको जिस भी क्लास में जाना है उस क्लास में सबसे पहले आपको सर्च करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे एक ट्रेन है गरीब नवाज एक्सप्रेस, जिसका नंबर है 15716। ये 12 बजे अजमेर से जाती है और दिल्ली आठ बज के दस मिनट पे पहुंचाती है। अब स्लीपर में मुझे चेक करना है कि क्या इसमें हो पाएगी या नहीं, जो अभी 15 वेटिंग आ रही है। तो अब इसको चेक करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे दिया हुआ है चेक डब्ल्यू एल ट्रेन्स, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बता देगा कि पिछले टाइम यानी इससे पहले टाइम कितने वेटिंग को इस गाड़ी ने कंफर्म किया है। जैसे आप देख सकते हैं ऊपर 187 वेटिंग थी जो कि आरएसी हुई है एस फोर में 47 नंबर, और ये जो जर्नी डेट थी वो 25 जुलाई 2023 और आज का डेट है 27 जुलाई 2023। तो इस तरह आप सारा वेटिंग चेक कर सकते हैं कि पिछले टाइम या पिछली ट्रेन में कितनी टिकट कंफर्म की है और कितने आरएसी की है। उस हिसाब से आप चेक कर सकते हैं कि मेरी टिकट कंफर्म होगी या नहीं होगी। आप इसके लिए स्क्रॉल भी कर सकते हैं और पूरा आगे पीछे भी देख सकते हैं कि Kaun Si Train Me Kitni Waiting Confirm हुई है या नहीं हुई है। अब अगर आपको इसमें डब्ल्यू एल पंद्रह आ रहा है तो आपको बना लेना चाहिए टिकट, ये आपकी कंफर्म हो जाएगी। और अगर आप फिर दूसरी ट्रेन में देखते हैं, जैसे रानीखेत एक्सप्रेस है एक बज के दस मिनट, अब इस पर अगर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद W, check W L trains में जाते हैं, अब यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे 90 वेटिंग भी था, तो यहाँ पे एस एट में कंफर्म हो गया है। ये 18 जुलाई का बता रहा है।
सिक्सटी वेटिंग था तो एस सिक्स में चार नंबर कंफर्म बता रहा है। तो एजेंट लोग जो कंफर्म कराते हैं वो डेली डेली जब टिकट बनाते हैं तो उनको एक्सपीरियंस हो जाता है कि Kaun Si Train Me कहाँ से कितनी वेटिंग क्लियर हो गई, यानी कितनी वेटिंग को कंफर्म कर देती है ट्रेन। उनको एक्सपीरियंस हो जाता है, वो अप-, अपनी एक्सपीरियंस के हिसाब से वो टिकट बना देते हैं। लेकिन जो लोग नए हैं, जो साल दो साल में या महीना दो महीना में सफ़र करते हैं, उनको इस इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता नहीं होता है, जिस वजह से वो अपनी टिकट नहीं बना पाते हैं। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं और चेक करने के बाद आप अपनी टिकट बना सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे दिया हुआ है अड़तालीस वेटिंग तो ये कंफर्म हो जाएगा। उसके लिए आप यहाँ से टिकट भी बना सकते हैं या फिर I R C T C website पे जाके खुद से भी बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो समझ में आ गया होगा। इस तरह का वीडियो इस चैनल पे आते रहता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching this video.